दिल्ले में आयोजित पावर लिफ्टिन प्रतियोगिता में मत्रुरा के खिलाडियों ने जीते मिडल मत्रुरा आने पर भरतपुर गेट पर किया जो सिला सागत। खिलाडियों का बढ़ाया उस्सा, 9 सप्तमबर से 11 सप्तमबर तक दिल्ली में आयोजित प्रतियोगिता दिपावर लिफ्टिन इंडिया में मत्रुरा के भाग लेने वाले खिलाडियों ने मिडल जीत कर अपना ही नहीं बलकी मत्रा ब्रज शेत्र का नाम रोशन किया है। सब्सक्राइबर तक आयोजित की गई जिसमें पंजाबी पाग पस्षिम गुरु नानक दिल्ली में जिसमें दस लोगों ने भाग लिया और मत्रुरा के श्रीद्वार का द्वार के इस व्याम शाला की बच्चों ने प्रतिभाग किया जिसमें सवी खिलाडियों ने गोल् जीता तथा योगेस ने सीनियर 48 केजी वेड में गोल्ड हासिल किया हरिवांस ने सब जुनियर 82 केजी में गोल्ड मेडल हासिल किया इस तरह कुल मिलाकर खिलाडियों ने बहतर प्रदर्शन किया जिसके चलते हुए उन्होंने लगातार मेडल जीते इस तरह प्रदर्शन क करने पर मत्हुरा आये खिलाडियों ने भरतपूर गेट पर जोसीला स्वागत किया गया एवं और अच्छा प्रदंश्र करने की कामना की गई खिलाडियों का उस्सावर्दन किया गया अभी शेक नाम है पता है अभी शेक नाम है पताईए एस्टिया नेशनल चैंपिंशिप पर इंटर्नेशनल नो से ग्यारा तारिकों दिल्ली पंजाबी बाग में हुआ था जिसमें की दस देश होने भाग लिया था और हमारे मत्हुरा के बच्चों ने जे हमारी पूरी टीम है अबने बाग लिया था वहाँ पर हमारे जिम के हमारी भ्याम साला के सभी खिलाड़ी ओने मत्हुरा के सभी बच्चों ने अपनी हंडेट परसेंट परफॉमेंस दी और उसी का नतीज़ा उसी का यह फल है कि सारे बच्चों का वहाँ पर गोल्ड आया अपने देश का न अब लेकर आए यह हमको अपने देश का नाज है कि हम इस देश के खिलाडी है जो हम आज गोल्ड मेंडल जीता है कर दाखल कर मधरा आए हैं आपको कैसा लग रहा है सर बहुत अच्छा लग रहा है हमने अपने देश का नाम अपने स्टेट यूपी का अपने इसका पूर इंटरणेस्टनल वर्ल्ड में अपना नाम कगा है है कि अठी आज है कि अपने गच अपने ब्राच अपने यूपी स्टेट और इंडिया काि नाम फूरे एशिया में खराया है, हमको बहुत कुछी हुए और हमको हमारी फैमिली और हमको अमारी गुरू जी हमारी टीम का सायोग था. इसलिए हमने लोगों का सायोग था, इसलिए हमने की था.